आज मैं आपको बताऊंगा 5 ऐसे टिप्स जिने फॉलो करके आप अपने मोत्या बिन का आने का टाइम डिले कर सकते नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर सुमित अगरवाल, मैं एक औफ्थल्मॉलजिस्ट यानी आई स्पेशलिस्ट हूँ और मेरा सूपर स्पेशलाइजेशन है रेटिना की बिमारियों से डील करना हूँ सबसे पहले, यूवी लाइट से अपनी आखों को प्रेटेक्शन दे इसके लिए आप यूवी फिल्टर वाले संग्लासेज या यूवी फिल्टर वाले चश्मे यूज़ कर सकते हैं जिससे की सनलाइट की यूवी रेज से आपका प्रेटेक्शन है अपनी डायेट में पॉश्टिक खाना लें जो की अंटी ओक्सिडेंट रिच हो पॉश्टिक भोजन यानि की हरे पत्तेदार सबजियां, कलर्ट फूट्स और वेजटेबल्स इन चीज़ों का सेवन आप अधिक मातरा में करें तीसरा पॉइंट है तमबाकू या स्मोकिंग को बिलकुल स्टॉप करना यदि आप स्मोकिंग करते हैं तो जल्दी से जल्दी उसे क्विट करने की कोशिश करें इससे आपका कैटराक्ट बढ़ने का रेट बहुत कम हो जाएं बहुत से लोग बिना आँखों के डॉक्टर को दिखाएं सिर्फ केमिस्स से कुछ भी ड्रॉप्स लेके आँख में डाल लेते हैं बहुत सारे इस तरह के ड्रॉप्स में स्टिरोइड रहते हैं और स्टिरोइड फ्रिक्वेंटली डालने से कैटराक्ट बहुत जल्दी बनता है और लास्ट चीज आँखों का रेगुलर चेकप कराते रहें 40 की एज के बाद हर साल कम से कम एक बार आँख का एक डिटेल चेकप होना चाहिए इससे फाइदा ये रहेगा कि जो भी बिमारी है वो जल्दी हम कैच कर पाएंगे और उसका सही टाइम पर ट्रीटमेंट हो पाएगा धन्यवाद